हेलो फैन वेलकम बैक, इंडिया में रेनॉल्ट ने अपनी नई सॉब कॉमपेट एंपीवी रेनॉल्ड ट्राइबर को लांच कर दिया है इंडियन मार्केट में ये रेनॉल्ड की अब तक की सबसे सस्ती सेवन सीटर कार है इंडिया में जहां कस्टमर अक्सर बड़े फैमली के लिए की फायदी कार खरिदने के बारे में सोचते हैं तो ऐसे में ये कार उनके लिए फिट बैटेगा यहां हम आपको इस सेवन सीटर कार के कुछ फीचर और इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में बताने वाले हैं तो सबसे पहले बात करते हैं इसके इंजन और पावर की तो रेनाल्ड ट्राइबर में 999cc का 3-cylinder पेट्रोल इंजन दिया गया है जो की 72 PS का पावर और 96 Nm का टॉक जरेट करता है इस कार में मल्टी पॉइंट फ्यूल इंजेक्शन दिया गया है ये कार आपको 5 कलर आप्शन के साथ मिल जाएगा जिसमें Metal Mustard, Electric Blue, Fairy Red, Moonlight Silver और Ice Cool White सामिल है फीचर्स की बात करें तो इसमें Touchscreen Infotainment System के साथ Android Auto और Apple CarPlay, Dual Tone Dashboard, Electric Power Steering और Cooled Cup Holder जैसे फीचर दिये गया है वहीं Safety Feature की बात करें तो इसमें 4 Airbags, Automatic Door Unlock, Speed Alert, Seed Built Reminder, Reverse Parking Sensor जैसे फीचर दिये गया है इस कार के Dimension की बात करें तो इसके Lane 3990 mm है, Weed 1735 mm है, Height 1643 mm है, Wheel Base 2636 mm है, Ground Clearance 182 mm है इस कार में 40 L की Fuel Tank Capacity दी गया है braking system की बात करें तो इसके front में disc brake और rear में drum brake दिया गया है suspension की बात करें तो इसकार के front में lower triangle और coil spring के साथ mag furnace strut और rear में torsion beam axle suspension दिया गया है अब बात कर लेते इसकार के price की, तो Renault Triber की शुरुवाती एक्सरूम price 4.95 लाक रूपीज से है और इसके top and variance का एक्सरूम price 6.49 लाक रूपीज तक जाती है price के मावले में Renault Triber का मुकाबला Maruti Swift की Swift और नई Hyundai Grand i10 Neos जैसे कारों से हो सकती है 7-seater कारों की बात करें तो Triber का मुकाबला Toyota Inua, Krista, Mahindra Zylo, Maruti Suge की Ertiga, Mahindra TUV3 and D जैसे कारों से हो सकता है इस वीडियो में फिलाल इतना वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को like, share जरू कर दे अगर आपका कोई question है तो हमें comment करके पूछ सकते है Thank you friends, thanks for watching